देखिए, एक शब्द है निष्ठा। तो इस वीडियो में निष्ठा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है, दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से Sentences में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते और समझते हैं निष्ठा का अर्थ और मतलब। देखिए, निष्ठा मतलब होता है अवस्था, दशा, हालत। निष्ठा को हम बोलते हैं दृढ़ निश्चय या विश्वास, निश्चय, भक्ति और प्रकाष्ठा का भाव, ईमान, धर्म, आस्था, श्रद्धा, यकीन, भक्ति, आधार, नींव, अवधारण मतलब निष्ठा। इंग्लिश में निष्ठा को बोलते हैं fidelity, adoration, devoutness, devotion, dedication, faith, belief, adherence, self devotion and it is. मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं निष्ठा के। एग्जाम्पल से Sentences में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे हम लोग कि मेरी ईश्वर के अस्तित्व में दृढ़ निष्ठा है, मतलब इंग्लिश में आई हैव स्ट्रांग फेथ या belief in the existence of God. तो फेथ या बिलीफ का मतलब निष्ठा। दूसरा एग्जाम्पल है कि यह आत्मत्याग और निष्ठा का उदाहरण है, मतलब इंग्लिश में this is an example of self sacrifice and loyalty. तो लॉयल्टी का मतलब भी होता है निष्ठा, वफादारी, जिसको हम बोलते हैं फिडेलिटी। ठीक है, तो मैंने आपने निष्ठा शब्द को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.